नमस्कार। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस की तरफ से हुआ एक ऐसा वाकया जिससे इंटरनेशनल कम्युनिटी में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की बेइज्जती तो होगी, पाकिस्तान की खुद की भी इंसल्ट ज़रूर होगी। इन्होंने किया क्या? अ, अभी हाल में बिल गेट्स, माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर, वहां पहुंचे थे और उन्होंने जाकर के वहां पर बड़ी सारी मीटिंग्स की और उस मीटिंग में एक फ़ोटो जारी की। मीटिंग की, लंच की मीटिंग है, लंच पर मीटिंग हो रही है, एक फ़ोटो जारी की। फ़ोटो में एक आदमी की फ़ोटो हटा दी गई। मतलब फोटो में कई लोग बैठे हैं, बहुत सारे लोग बैठे हैं, उसमें से एक आदमी को फोटोशॉप करके हटा दिया गया और फिर उसके बाद वो फोटो ट्वीट की गई प्राइम मिनिस्टर के ऑफिशियल हैंडल से, इमरान खान के ऑफिशियल हैंडल से ऑफिशियली फोटो ट्वीट की गई। और उसके बाद ये बताया गया कि ये फोटो, ये हमारी, हमारा लंच था उसमें बैठे थे, उसमें से एक आदमी यानी कि इनके ISI chief lieutenant general Nadeem Anjum, उनकी फोटो हटा दी गई, उनको गायब करके फोटो दिखाई गई। क्यों दिखाई गई ये काम? पहली चीज, क्या प्राइम मिनिस्टर ऑफिस पाकिस्तान का ऐसे फोटोशॉप फोटोज डालता है? ये बात भी, ये, ये जवाब देना भी जरूरी है। साथ में ये बताना जरूरी है कि ये एक वन डे विजिट थी, एक दिन की विजिट थी, और इस एक दिन की विजिट में कौन-कौन शरीक था उनके इस लंच में। उससे पहले अगर आपको ये चैनल पसंद है, आप प्रमोट करना चाहते हैं, आप इसको लाइक करते हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहें। अब आपको बताता हूं, आगे चलते हैं इस खबर में कि कौन-कौन वहां बैठे थे उस लंच मीटिंग में। उस लंच मीटिंग में बैठे थे फवाद चौधरी, असद उमर, म-, म-, महमूद खान, आजम खान, शौकत तरीन, शाह फरमान और खालिद खुर्शीद। ये सब उधर के बड़े लोग हैं, ठीक है, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन एक आदमी की फोटो बहुत क्लियर दिख रहा है कि एक आदमी की फोटो जो है उसको फोटोशॉप किया गया, उस आदमी को हटाया गया फोटो से। क्यों हटाया गया ये भी मैं आपको बताऊंगा। खैर, इससे आगे फोटोशॉप भी इतना खराब किया गया कि जिस समय लेफ्टिनेंट जनरल, अ, नदीम अंजुम बोल रहे थे उस समय की फोटो है, सबके सब नदीम अंजुम की ओर देख रहे हैं, उस समय उनकी फोटो हटा दी गई। अब सबके सब खाली चेयर को देख, देखते हुए दिख रहे हैं, तो ये क्लियर तो हो ही रहा है ना कि कोई आदमी यहां बैठा था जो बोल रहा है और, अ, उसकी फोटो हटाई गई है, बहुत क्लियर है। लेकिन उस समय जो भी है, मतलब, अ, फोटोशॉप करने को भी नहीं समझ में आया, अ, फोटोशॉप करने के टाइम पे इन्हें नहीं समझ में आया कि फोटोशॉप पकड़ा जाएगा। और खैर स्पेकुलेशंस चल रही थी, बहुत टाइम तक चली। बोला गया, उम, जब फोटो आई उसके बाद पाकिस्तान में इस पर स्पेकुलेशन शुरू हो गई कि किसकी फोटो हटाई है और क्यों हटाई है। बहुतों ने बोला शिबली फराज की है ये, बहुतों ने बोला इसकी है उसकी है। इन द एंड पता चला, जब इन्वेस्टिगेशन हुई तो पता चला ये फोटो जो थी नदीम अंजुम यहाँ पे बैठे थे और उनकी फ़ोटो हटाई गई। साथ में ये भी बोला गया, कुछ जर्नलिस्ट सिंथी सिरिल जर्नलिस्ट हैं एक सिरिल, उन्होंने बोला कि ये मिस्ट्री मैन कौन है। स्टार्टिंग में ही बोला था, उसके बाद उन्होंने बोला अब समझ में आ गया कि ये नदीम अंजुम है। इनफैक्ट नदीम अंजुम ने खुद ऑर्डर्स दे रखे हैं कि उनकी कोई फ़ोटो या वीडियो पब्लिक में नहीं आना चाहिए, और वो ये ये फ़ोटो उनकी जो हटाई गई है इससे इन्हीं ऑर्डर्स की वजह से हटाई गई है। अगर उनको फ़ोटोज़ और मीटिंग्स से इतना डर है, वीडियोस से फ़ोटोज़ से इतना डर है, तो वो ऐसी मीटिंग्स में जाते क्यों हैं जिसमें उनकी फ़ोटो हटानी पड़ जाए? वो जाते हैं, बैठते हैं इंटरनेशनल लेवल पे, जब भी कभी मीटिंग हो रही है, भाई आपके अपने कंट्री का आदमी तो नहीं है ना, एक बिल गेट्स फाउंडेशन का आदमी आया है जो आपके यहाँ पोलियो पोलियो इरेडिकेशन में काम कर रहा है, तो वो आपको समझ में आना चाहिए कि क्यों आप इस आदमी की फ़ोटो हटा रहे हैं। भाई इंटरनेशनल लेवल पे एक प्रेस्टीज होती है कि आप तो फोटोशॉप करके कुछ भी कर देंगे, फिर कैसे चलेगा। इनफैक्ट ये फोटो ली गई वहां पे नदीम अंजुम को भी पता था जब वो एक ऐसी बड़ी मीटिंग में बैठे हैं, कोई एक बहुत इंटरनेशनल, बहुत बड़ी इंटरनेशनल फिगर आ रही है, तो फोटोग्राफ्स ली जाएंगी, तो उन्हें जाना ही नहीं चाहिए था या बैठना ऐसी जगह चाहिए था। उन्हें पहले मना कर देना चाहिए था कि भाई मेरी फोटो मत लेना, मैं फोटो में ना आऊं, या मेरे पीछे से फोटो लेना ताकि बाकी सब दिखे, मैं ना दिखूं। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ क्योंकि प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस शायद उनके अंडर चलता नहीं है। लेकिन पीएमओ किसके अंडर चले किसके अंडर नहीं, उसके बाद फोटो हटाई गई। पीएमओ किसके अंडर चलता है? पीएमओ क्या आईएसआई चीफ से अपनी इंस्ट्रक्शंस लेता है? पीएमओ को बोलना चाहिए था कि भाई हम तो डालेंगे आपकी फोटो, जो फोटो खींची गई है एक्चुअल फोटो, आप तो आईएसआई चीफ है ना, आपका तो जिम्मा सिर्फ एक डिपार्टमेंट का है, हमारा जिम्मा है, हम इंटरनेशनल लेवल पे बात करते हैं, हम इंटरनेशनल डिग्नेटरीज से बात करते हैं। कल सारे डिग्नेटरीज के दिमाग में ये शक आएगा कि ये फोटोशॉप कल हमारी भी फोटो की जा सकती है, और बिल गेट्स को भी समझ में आएगा कि यार फोटोशॉप करके भेजने हैं, हटा के भेजना है। खैर इंटरनेशनल डिग्नेटरीज की फोटो है वो भी ऑफिशियल ट्वीट से ट्वीट की जा रही है, वो भी फोटोशॉप करके। एक एक बेइज्जती की बात जरूर है। और सारे के सारे इंटरनेशनल डिग्नेटरीज अब आगे जब आएंगे, सबके सबके दिमाग में ये होगा कि कहीं ये फोटोशॉप तो नहीं करेंगे और कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं करेंगे। क्या बाकी सारी फोटोज जो अब तक पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर लगाई हैं, क्या वो भी फोटोशॉप की गई थी? ऐसे ऐसे जवाब भी आने बहुत ज़रूरी है पाकिस्तान की तरफ से। इतनी सारी फोटोग्राफ्स, और ये भी दिख रहा है कि वो कश्मीर पे जितनी फोटोग्राफ्स डाल रहे थे, कश्मीर पे जितनी सारी चीज़ें डाल रहे थे, जितने वीडियोस, पहले भी तो एक फेक वीडियो कश्मीर पे ट्वीट कर चुके हैं वो, एक फेक वीडियो कश्मीर का बता के, जो कि इनके अपने, जो कि बांग्लादेश का था, वो इन्होंने कश्मीर का बता के ट्वीट किया था। फेक प्रोपेगेंडा तो उनके ट्विटर हैंडल से चलता ही रहता है, लेकिन ये सोचने वाली बात है कि अब इंटरनेशनल डिग्निटरी का उन्होंने एक फोटो फोटोशॉप करवा दिया है, तो क्या आगे ऐसे होता रहेगा? पाकिस्तान की बेइज्जती तो जरूर है, लेकिन कल अगर इन्होंने कोई फोटो ट्वीट की जिसमें इन्होंने बोला कि मैं जो बाइडन से मीटिंग कर रहा हूं या शी जिनपिंग से मीटिंग कर रहा हूं या पुतिन से ही मीटिंग कर रहा हूं, और पुतिन को इन्होंने टोपी पहना के दिखाया अपनी वो जालीदार इस्लाम वाली टोपी, तो आ, क्या इस पर सवाल ये नहीं होंगे कि ये भी फोटोशॉप है कि नहीं? बिल्कुल सवाल उठेंगे और उठने भी चाहिए। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के हैंडल से कोई फोटोशॉप फोटो कैसे आ सकती है? ये जवाब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को जरूर देना चाहिए। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को यह बात पता होनी चाहिए कि फोटोशॉप फोटो डालने से उनकी अपनी प्रेस्टीज खराब होती है। बिल गेट्स को कोई फर्क नहीं पड़ता, बिल गेट्स की तो लाखों फोटो पड़ी हैं। बिल गेट्स इस मामले में बहुत ही समझदार आदमी है, वो करीब आज तीस साल से वो इंटरनेशनल एरिना में है, वर्ल्ड के रिचेस्ट आदमी रहे हैं, Bill and Melinda Gates Foundation चलाते हैं, उनको फर्क नहीं पड़ता, वो तो कई कंट्रीज जाते हैं। आपके पास डिग्नेटरीज कम आते हैं और जो भी आते हैं उनकी फोटो भी आप फोटोशॉप करके डाल देते हैं। तो इसमें मैटर थोड़ा सा सीरियस है और पाकिस्तान को अब ये समझ में आना चाहिए और ये एक्सप्लेनेशन तो जरूर देना चाहिए कि ये फोटोशॉप फोटो है और इसके साथ कितनी और फोटोग्राफ्स आपने फोटोशॉप करके डाली हैं। क्या कश्मीर पे आपने फोटोशॉप करके डाली है फोटोग्राफ्स? ये ये शक तो जरूर है, दुनिया को शक था, लेकिन इस फोटोशॉप से ये जो फोटो इन्होंने बदल के डाली है, इससे ये बात तो क्लियर हो रही है कि पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में ऐसा काला कारोबार किया जाता है और, और भी दूसरी फोटोग्राफ्स जरूर की गई होंगी दिखाने के लिए कि हम देखो कितनी एट्रोसिटी हो रही है कश्मीर में। साथ में कश्मीर की एट्रोसिटीज तो दूर की चीज़, साथ में और कितने ऐसे इंटरनेशनल प्रोपेगेंडा किए हैं, चाहे वो सीरिया का हो या किसी और का। इनकी इनकी एक मैडम थी वहाँ पे, सीरिया की फ़ोटो दिखा रही थी यूएन में और बो, बोल रही थी कश्मीर की है। इनके प्रेसिडेंट ने भी फेक ट्वीट किया था, क्या ठीक है, लेकिन फोटोशॉप एक नया नई हकीकत सामने आई है और ऑफिशियली एक्सपोज हुए। ऑफिशियली फोटोशॉप फोटो डालने का जो रिवाज है पाकिस्तान में, आज वो एक्सपोज हो गया। इसी के साथ एक और खबर के साथ फिर हाजिर होंगे। नमस्कार, जय हिंद।